आज world bikini day है। आज ही के दिन पाँच जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में बिकिनी की खोज हुई थी। बिकिनी की खोज पेरिस के fashion designer Louis Reard ने की थी और आज यानी पाँच जुलाई दो हज़ार अठारह को बिकिनी ने बहत्तर साल पूरे कर लिए हैं। इस खास मौके पर पूरे विश्व में अलग-अलग तरीके से सेलिब्रेट किया जा रहा है और इस खास दिन छुट्टी इसलिए होती है ताकि महिलाएं इस दिन को सुकून के साथ अपना पूरा दिन किसी बीच पर बिकिनी में बिता सकें। बिकिनी का नाम बिकिनी अटॉल के नाम पर रखा गया था। बिकिनी अटॉल ही वह जगह थी जहां अमेरिका ने लगातार कई परमाणु परीक्षण किए थे और रीड को आशा थी कि उनका कॉस्ट्यूम भी परमाणु धमाके जितना ही कमर्शियल और कल्चरल रिएक्शन लेकर आएगा। वैसे तो आपने कई बिकिनी देखी व खरीदी होंगी, लेकिन क्या आपको पता है कि वर्ल्ड की सबसे महंगी बिकिनी तीस मिलियन डॉलर यानी करीब दो सौ दो करोड़ रुपयों की है। वहीं नौ नवंबर दो हज़ार नौ बिकिनी के लिए एक ऐतिहासिक दिन रहा। इस दिन दुनिया की सबसे बड़ी बिकिनी परेड आयोजित की गई। साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में हुई इस परेड में बिकिनी पहने दो सौ सतासी लड़कियों ने हिस्सा लिया था। नब्बे के दशक की शुरुआत में इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन ने वॉलीबॉल खेलने वाली महिलाओं के लिए बिकिनी को अनिवार्य कर दिया था। भारत की बात करें तो शुरुआत में Bollywood एक्ट्रेस Sharmila Tagore उन्नीस सौ सड़सठ में आई film an evening in Paris में बिकिनी पहने नजर आई थी, जिसको लेकर काफ़ी बवाल भी हुआ था। Entertainment desk, News Times India.